अब हम वाव के पैर के बारे में बात करते हैं वैसे तो वाव की जितनी वेराइटी हैं वो किसी भी पार्ट व स्पीज के नहीं होती यदि हम इतनी सारी वेराइटी को एक बार आपको बताएंगे तो आप काफी कंख्यूज हो रहेंगे तो डियर स्टुडेंट्स मोटे तूर पर समझे कि वाव जो होता है वो टू टाइप्स की हैं दो प्रकार की हैं एक तो में वाव और दूसरा एकज़नरी वाव अर्था अर्थरी हैल्पिंग वाव जो में वाव होती है वो किसी एक्षन को दिखाने वाली जो बेस वाव होती कोई है वहें में वह थी है वह में को भी टू पार्स में व meer डुल करते हैं लूल चुप आपने हम लशेropolis सो और बहोंकोते किला कर्मक कर्या किषिए किल्या अब वह कि शंद को भी हम किकोetten स्मुजने की कोशिश करते हैं एक रॉंचिटीक कॉशिच वाभ वाउन जसे चकbor एक्षन यानि की वो वाव जिसको एक जिसको अपना एक्षन रिशिव करने वाला कोई अब्जेक्ट चाहिए अर्फ़ वो वाव जैस में एक्षन पाश ओर होकर के वो अब्जेक्ट पर ट्रांसफर हो जाए या मैं कहूं कि वो वाव जो बैवर अबजेक्ट के अपने मेनिंग को कलियर ना करे अपना जो उसका जो सेंस है वो सेंस कलियर ना हो उसे ट्रांजिटिव वाव कहा जाता है अर्थार्थ वो करिया जो अबजेक्ट के साथ आए अर्थार्थ जो अबजेक्ट को ले अपने साथ ले अपना मेनिंग कलियर करने के लिए वही ट्रांजिटिव वाव पहलाती है आप यहां पर देखें हमने कोछ एक्जाम पर लिए शी रोट यहां पर एक चीज़ नोट कीजेगा जब वाट और हूम का वाट और हूम वाव जब इनका आंसर आपको दे तो समल्ली जेगा वो वाव जो है वो ट्रांजिटिव वाव है जो वाट और हूम का रिपलाई दे वो जो है ट्रांजिटिव वाव है जो वाट और हूम का आंसर नहीं दे वो त्रांजिटिव वाव नहीं हो सकती अब देखी हम एक्जाम्पल के द्वारा इसको कलियर करते हैं she wrote उसने लिखा तो यहाँ पर she wrote उसने लिखा कुछ ऐसा दग रहा है कि sentence में कोई कमी है अर्था grammatically sentence complete नहीं है तो यहाँ पर wrote वाव ने अपने साथ action को receive करने वारा एक object लेना होगा और she wrote हमने कहा she wrote उसने लिखा what क्या लिखा तो वो क्या का जो reply यहाँ देगा तो means यह वार्ब जो है वो यहाँ पर transitive वार होई she wrote हमने लिखा a letter उसने एक पत्तर लिखा she wrote a letter यहाँ पर a letter जो है object है और जब तक इस वाव रोड ने अपनी action को receive करने वाला object नहीं मिला तब तक यह अपने meaning को clear करने में असमर्च थी तो यहाँ पर रोड जो है वो एक transitive वाव होई जिसने अपने meaning को clear करने के लिए या object को लेना पड़ा she made उसने बनाया what made क्या बनाया उसने तो यहाँ पर what का reply देने के लिए object चाहिए she made a cake उसने एक केक बनाया तो यहाँ पर made जो है transitive वाव होई दापियन रेंग चप्राशी ने बजाया या बजाई क्या what रेंग क्या बजाया means रेंग रेंग दा बैल चप्राशी ने घंटी बजाई तो यहाँ पर वारब रेंग ने object लेना पड़ा अपने meaning को अपने action को पास ओर करने के लिए transfer करने के लिए इसने आप object लेना पड़ा तो यहाँ पर रेंग एक transitive वाव होई please bring कटपा लाईए क्या a glass of water a glass of water यहाँ पर रेंग ने object लेना पड़ा अपना meaning कलियर करने के लिए bring transitive वाव होई the teacher taught अध्यापक ने पड़ाया what taught? क्या पड़ाया? taught a story अध्यापक ने एक कहानी पड़ाई तो यहाँ a story object लेना पड़ा taught वाव ने ताव अपने meaning को इसने कलियर किया तो यहाँ पर taught एक transitive वाव है taught students वाव जो अपने meaning को कलियर करने के लिए अपने action को object पर जो पास ओर कर रही है अर्थार जो object के बगर अपने meaning को कलियर करने में smart है वही transitive वाव कलाती है अब चलिए intransitive वाव दा वर्व यूज विदावट एन अपजेक्ट अपजेक्ट डगर अपजेक्ट के यानि के वो वाव जो अपने action जो डगर अपजेक्ट के अपने meaning को कलियर कर दे उसे intransitive वाव कहा जाता है यारी उसे अपना meaning complete करने के लिए अपजेक्ट की जुरूरत नहीं होती she is laughing वहस रही है अपने sense को बिल्कुल कलियर करता है अर्थ बिल्कुल सपस्थे कलियर है यहाँ पर कोई अपजेक्ट भी नहीं है तो वार्व लाफिंग यहाँ पर एक intransitive वाव है इसने अपने meaning को बताने के लिए आपजेक्ट की जुरूरत नहीं रही राधाई dancing राधा नाच रही है पलीन सीट करपा बैचिये he went वह गया तो यहाँ परे sit, went, dancing, laughing एक intransitive वार्व के तोर पर यूज हुई है क्योंकि यह बगर अपजेक्ट के अपने meaning को कलियर कर रही है यहाँ पर हमने इसके पीछे अपजेक्ट लगा दिया लेकिन इसके पीछे अपजेक्ट लगा दिया लेकर बिए श्टुडен्स ध्क्रण रखिए यहाँ पर जो मी है यह एक प्रैपोजिशन का عपजेक्ट है ने की लाफिंग वार्व का आरे おलै प्रैपोजिशन के बाद हमेशा अप्जेक्ट आता है याद रखिए यहाँ पर जो मी है वो प्रैपोजिशन एट का अबजट है नहीं कि वाव लाफिंग का इसी तरह से राधा यह दान्सिंग और स्टेज हम कह सकते हैं यहाँ पर लगा दिया अबजट है नहीं कि वाव दान्सिंग का इस दान्सिंग नहीं अपने साथ अबजट लेने की कोई जुरूत नहीं अपने मेनी को कलियर करने के लिए अब कह सकते हैं कि यह तो एक नाउन है ठीक है और वाव के बाद हुआ है तो अबजट होगा लेके इंडिया स्टुडेंट्स यहां पर याद रखिए यह हम जो है वो एक नाउन नहीं है यह यहां पर एक एड़वर्व है एड़वर्व यहां पर एक चीज का ध्यान रखिए जो आपको भैन लेर वाई और हाउ जो इनका रिप्लाई देगा एड़वर्व ओप टाइम एड़वर्व ओप प्लेस एड़वर्व ओप रेजन एड़वर्व ओप मैनर यह जो होते हैं यह एड़वर्व होते हैं यह अब इहां पर देखे ही वेंट हमने लगा करके देखा वाट चुम्ै कई आंसर में गयां के वाट और हूंिक का रिप्लाई महीं मिल रहा तो यहां वह गर गया, he went हमने कहा where, अब जो where है, where तो हमने यहां पर पढ़ा था, कि यह क्या होते हैं, यह एड़ वाब होते हैं, एडवर्ब है ये तो when तो एडवर्ब है और किसी वे sentence में वर्व का object बनने के लिए उसे या तो noun होना पड़ेगा या प्रनावन होना पड़ेगा क्योंकि object जो होता है वो सदा noun और प्रनावन होता है तो यहाँ पर home जो है वो जो है आपका noun नहीं ये तो एडवर्व हुआ क्योंकि ये वेर के बारे में बता रहा है नेक्स चलिए the baby is crying baby चिला रहा है यहाँ पर जो वर्व क्राइब है वो एक इंकांजिटी वर्व की तरह यूज हुई है क्योंकि यहाँ पर इस ने अपने मिलिंग को complete करने के लिए object ज़रूरत नहीं है कह सकते हैं the baby is crying betterly the baby is crying in the cradle लेकिन उस चूरत में ये प्रैपोजिशन के object हो जाएंगे birds fly पक्षी उड़ते हैं birds fly बहुत सारे जिज्जाती यहाँ confused रहते हैं लिख दिया birds fly in the sky पक्षी आस्मान में उड़ते हैं dear students यहाँ पर देखे इन प्रैपोजिशन है और यह दास का यह object है लेकिन यह किसका यह प्रैपोजिशन का नहीं के वाव फ्लाई का तो यहाँ पर एक फ्लाई जो है इन ट्राजिटिव वर्व हुई चिद्रन आर प्लेइं इन दा प्लेग्राउंड बच्चे प्लेग्राउंड में खेल रहे हैं वाव यह आर जो है helping वर्व हुई यह आपकी main वर्व हुई झाझ इन डा प्ले गराउंड एंग प्रेपोजिशन हुए आप प्रेपोजिशन हुई तो ये दा प्लेघराउंड जो है Syliselle सहाँ वेंग लेंग का कोई भी आपजेक्ट नहीं है चपाब होता है दो सटुडेंट्स कुछ वाब ऐसे भी होती है जो transitive और 이 transitive दोनों तरह से यूज हो सकती हैं जैसे यहाँ पर देखिए यहां पर बैल गहन्टे बजी Бजी यहां पर बैल और यह ब़uğद और अर्थ को अपना मीनिंग कलियर है दा बैल भे अबज़िए इसके बाद कोई भी object नहीं अपने meaning को clear कर रही है गगर इसको बगर object के यानि कि एसके action को receive करने वाला object नहीं है फिर भी ये अपने अर्थ को clear करती है तो ये transitive वर्ब यह वही intransitive अब देखिए दा पीन रेंग चप्टाशी ने बजाया या बजाई वट क्या दा बेल घंटे यहां पर यह दा बेल अबजेक्ट है यहां पर रेंग जो वर्ब है इसका एक्षन पास ओर हो रहा है अबजेक्ट के उपर अर्था अबजेक्ट इसके एक्षन को रिशिव करने वाला है तो यह यहां पर रेंग जो है वो ठा़ीटिव वाब है जब कि रेंग उपर लेंट इसे तरी से देखिए राहूर espeak primarily लावडली बोलता है ये ऑब्जेक नहीं क्योंकि । यह stick अवरी स्पीख नहों करते ये तो एड़व है कि वो फ। उच्य कि तो यहां पर यह पर आपने मेनि को क्लियर करने के लिए तो यहां पर यह इंट्रांजिटिव्य है जब कि दूसरे सब्सक्रांजिट्राइश हुई है तो यहां पर श्तुडाइब as a transitive वरब की तरह यूज हुई है तो dear students, hope कि आप transitive और transitive वरब को अच्छे से समझ गए होंगे next class में हम auxiliary वरब के बारे में details है then करेंगे